अगर हम एक सेल को देखें तो उसके पास साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है, लेकिन ये साइटोप्लाज्म इनहेरिटेंस में भी रोल प्ले कर सकता है। इसके बारे में आज हम इस वीडियो में देखेंगे। So guys, welcome back to my channel Bansal Biology. आज के वीडियो में हम साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस के बारे में देखने वाले हैं, स्पेशली MATERNAL INHERITANCE के बारे में देखने वाले हैं। अगर हम यहाँ पर देखें इनहेरिटेंस का मतलब क्या होता है, कोई ऐसी चीज जो हमारे पेरेंट्स से हमें मिल रही है। अगर हम नॉर्मली देखें तो किस तरीके की कंडीशन होती है, ऐसे यहाँ पर एक एग प्रेजेंट होता है और यहाँ पर प्रेजेंट होता है एक स्पर्म। इसके पास भी न्यूक्लियस होता है, इसके पास भी न्यूक्लियस होता है। हमें पता है न्यूक्लियस के पास क्या प्रेजेंट होगा, डीएनए प्रेजेंट होगा। जब यहाँ पर इन दोनों का फर्टिलाइजेशन होता है तो दोनों का ही जो डीएनए है वो एक बच्चे के पास आता है। दोनों का यहाँ पर डीएनए किसके पास आता है, बच्चे के पास आता है, जो बच्चे के यहाँ पर फिनोटाइप को डिसाइड करता है, बच्चे के ट्रेट को डिसाइड करता है कि बच्चा कैसे दिखेगा, उसके पास यहाँ पर कैसा नाक होगा, कैसी आंखें होंगे, कैसे कान होंगे, ये सारी चीजें डिसाइड करता है। लेकिन यहां पर जो ये एग है उसका जो साइटोप्लाज्म है उसके पास भी कुछ ऐसे ऑर्गेनेल्स प्रेजेंट होते हैं जिनके पास यहां पर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है। ये कौन-कौन होता है, एक यहां पर होगा माइटोकॉन्ड्रिया और एक यहां पे होगा प्लांट्स के केस में क्लोरोप्लास्ट। अगर हम यहां पर देखें जो क्लोरोप्लास्ट है और जो माइटोकॉन्ड्रिया है उनके पास भी प्रेजेंट होता है डीएनए। और अगर इन दोनों का डीएनए या फिर इन दोनों में से किसी एक का डीएनए रिस्पॉन्सिबल हो रहा है ऑफस्प्रिंग के फिनोटाइप के लिए या ऑफस्प्रिंग के किसी स्पेसिफिक ट्रेट के लिए, किसी भी चीज के लिए, जैसे उसका नाक कैसे होगा, जैसे उसकी आंखें कैसी होगी, अगर इस चीज के लिए माइटोकॉन्ड्रिया या क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट प्लांट के केस में अगर माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट रिस्पॉन्सिबल है तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे MATERNAL INHERITANCE या फिर साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस। MATERNAL INHERITANCE में क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि मम्मी का साइटोप्लाज्म ही जाइगोट के पास जाता है, बच्चे के पास जाता है। फादर का साइटोप्लाज्म नहीं आता, किसका साइटोप्लाज्म आता है, मम्मा का साइटोप्लाज्म आता है। और मम्मा के साइटोप्लाज्म में माइटोकॉन्ड्रिया या फिर क्लोरोप्लास्ट होता है, इसलिए इस कंडीशन को MATERNAL INHERITANCE कहते हैं। ऐसे इनहेरिटेंस जो हमें सिर्फ और सिर्फ मम्मा से मिल रही है, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट और साइटोप्लाज्म मम्मा का आ रहा है जाइगोट के पास।
इस कंडीशन को हम MATERNAL INHERITANCE कहते हैं। अगर हम ऐसा एक एग्जांपल देखें तो यहाँ पर फोर ओ क्लॉक प्लांट में हम इसका एग्जांपल देख सकते हैं, जिसको, जिसका नाम मिराबिलिस जालपा होता है। हम यहाँ पर इस कंडीशन को इनके एग्जाम्पल में देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर हम इस प्लांट की बात करें तो इनमें एक प्लांट होता है जिसको हम बोलते हैं वेरीगेटेड प्लांट। ये जो वेरीगेटेड प्लांट है ना, इसमें आपको तीन तरीके की ब्रांचेस मिलती है। एक यहाँ पे जो ब्रांच होती है उस पे जो लीव्स आएँगी वो कैसी होंगी, व्हाइट कलर की होंगी। एक यहाँ पे जो ब्रांच होंगी वो होगी ग्रीन कलर की, यहाँ पर एक होगी ग्रीन कलर की, और तीसरी यहाँ पे होती है जो होगी यहाँ पर वेरीगेटेड। वेरीगेटेड यानी कि इस पे दोनों के डॉट्स प्रेजेंट होंगे, ग्रीन के और व्हाइट कलर के, दोनों के ही यहाँ पर क्या प्रेजेंट होंगे, डॉट्स प्रेजेंट होंगे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट करने का सोचा, यानी कि इस पे हमने साइंटिस्ट ने क्या सोचा कि इस पे हम एक एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं, एक चीज हम यहाँ पे देखते हैं। इन्होंने यहाँ पर क्या किया, समझो इन्होंने यहाँ पर ग्रीन कलर वाली ब्रांच से एग लिया, तो यहाँ पर एग कैसा है, एग यहाँ पे ग्रीन कलर का, यहाँ पर एग के पास कैसे जीन्स प्रेजेंट है कि भाई ग्रीन कलर का होना चाहिए। वहीं इन्होंने यहाँ पर जो स्पर्म लिया था या फिर हम बोल सकते हैं जो पोलन लिया था, मेल पार्ट जो लिया था, वो इन्होंने तीन लेकर देखे, ग्रीन कलर के लेकर देखे, व्हाइट कलर का देकर देखा और वेरीगेटेड लेकर देखा। लेकिन उन्होंने क्या देखा कि यहाँ पर जो ऑफस्प्रिंग हो रहा था, जो बच्चा हो रहा था, वो सारे के सारे बच्चे यहाँ पर कैसे हो रहे थे, ग्रीन कलर के हो रहे थे। उनका प्लांट कैसा था, ग्रीन कलर का था। यानी कि पोलन के ऊपर कुछ भी डिपेंडेंट ही नहीं रहा, सब डिपेंडेंट है किसके ऊपर, एग के ऊपर। सिमिलरली जब इन्होंने यहाँ पर एग लिया इस वाली ब्रांच से, तो यहाँ पर एग कैसा था, व्हाइट कलर का एग था, यानी कि उसके पास जीन्स कैसे थे, व्हाइट कलर के। लेकिन इन्होंने जब पोलन लिया, पोलन इन्होंने व्हाइट कलर का भी लेकर देखा, ग्रीन कलर का भी लेकर देखा और वेरीगेटेड भी लेकर देखा, लेकिन तीनों ही कंडीशन में जो ऑफस्प्रिंग था वो कैसा बन रहा था, जो ऑफस्प्रिंग था वो तीनों ही कंडीशन में व्हाइट कलर का बन रहा था। यानी कि पोलन की तो कोई वैल्यू ही नहीं है, सब चीजें एग के ऊपर डिपेंडेंट है। सेम वेरीगेटेड से जब इन्होंने एग लिया तो यहाँ पर कैसा है, वेरीगेटेड है, एग के पास क्या है, वेरीगेटेड। स्पर्म इन्होंने यहाँ पे कैसे लेकर देखा, स्पर्म इन्होंने व्हाइट लेकर देखा, ग्रीन लेकर देखा और वेरीगेटेड लेकर देखा। वंस अगेन स्पर्म या स्पर्म यानी कि पोलन पे कुछ भी डिपेंडेंट ही नहीं था। यहाँ पर जो बच्चे हुए वो कैसे हुए, सारे के सारे हुए। हर एक कंडीशन में बच्चा वेरीगेटेड भी हुआ, व्हाइट भी हुआ और ग्रीन भी हुआ, हर एक कंडीशन में। जैसा कि हमने इस प्लांट में देखा था, प्लांट वेरीगेटेड प्लांट था, लेकिन इसका ग्रीन भी आ रहा था, व्हाइट भी आ रहा था और वेरीगेटेड भी आ रहा था। सिमिलरली इस कंडीशन में भी ग्रीन भी आ रहा है, व्हाइट भी आ रहा है, वेरीगेटेड भी आ रहा है, तीनों कंडीशन में। यानी कि जो MATERNAL INHERITANCE है उसका मतलब क्या है कि जो बच्चे के पास साइटोप्लाज्म जा रहा है वो मम्मा से जा रहा है, और यहाँ पर जो साइटोप्लाज्म है मम्मा के उसमें ऐसी ऑर्गेनल प्रेजेंट है जिसके पास ऐसे जीन प्रेजेंट है जो बच्चे के किसी स्पेसिफिक ट्रेट के लिए रिस्पॉन्सिबल हो रहे हैं, और इसमें जो फादर है उसका कोई भी रोल नहीं आ रहा है। तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं, MATERNAL INHERITANCE बोलते हैं। I hope guys आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा MATERNAL INHERITANCE क्या होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों के साथ जो Genetics के प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you so much guys for watching this video. Don't forget to subscribe my channel and share this video with all your friends. Thank you so much guys. Bye bye. Take care.